हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कुछ इम्पोर्टेंट प्रश्नों को हल करेंगे जो कि सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आए हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न, भारत के सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कौन सा है? सबसे अधिक जैव विविधता वाला संपन्न क्षेत्र भारत में कौन है? तो इसमें ऑप्शन है गंगा का मैदान, दूसरा ऑप्शन है हिमालय क्षेत्र, तीसरा ऑप्शन है पश्चिमी घाट और चौथा क्या है मध्य क्षेत्र, मध्य क्षेत्र या मध्य भारत। तो इसका सही ऑप्शन कौन है? तो पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट। तो जैव विविधता संपन्न का मतलब क्या होता है? जैव विविधता संपन्न का मतलब यहाँ पे जीवों की वैरायटी बहुत पाई जाती है, यहाँ पे जीवों की जो विविधता पाई जाती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं? तो जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कहते हैं, जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कहते हैं। पूरे विश्व में जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कहाँ पे? तो पूरे विश्व में जैव विविधता क्षेत्र जो है, मान लेते हैं ये भारत है, मान लेते हैं ये पृथ्वी है, पृथ्वी के बीचों बीच के आसपास का ये भाग है, यहाँ पे पूरे विश्व में मीन सदाबहार वनों में सबसे ज़्यादा क्या है, जैव विविधता पाई जाती है। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन क्या हमारा है? दूसरा क्वेश्चन है, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? ऑप्शन है चौथी, पांचवी, सातवीं और आठवीं। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो कौन होगा? तो पांचवी। पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। अब देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है, पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखतः था। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखतः क्या था? ऑप्शन है भक्ति, मूर्ति पूजा, प्रकृति पूजा एवं यज्ञ पूजा एवं भक्ति। तो इसमें जो सही ऑप्शन है वो प्रकृति पूजा एवं यज्ञ, प्रकृति पूजा एवं यज्ञ। यानी जो वैदिक काल उसको दो भागों में बांटा गया, पूर्व वैदिक काल और दूसरा है उत्तर वैदिक काल। यानी पूर्व वैदिक काल में क्या था? पूर्व वैदिक काल में प्रकृति पूजा और यज्ञ की पूजा होती है, लेकिन उत्तर वैदिक काल में हम देखेंगे क्या है, देवी देवताओं या फिर अन्य लोगों की पूजा यहाँ से स्टार्ट होना स्टार्ट कर दी। तो वैदिक काल का जो पूर्व वैदिक काल उसमें प्रकृति की पूजा और यज्ञ की पूजा होती है। हमारा ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन दिया है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आग्नेय चट्टान नहीं है। आग्नेय चट्टान कौन नहीं है? तो ऑप्शन है ग्रेनाइट, नाइस, इनोवा और बेसाल्ट। अब इसमें जो सही ऑप्शन होगा वो कौन होगा? तो नाइस। कौन होगा? तो नाइस। ये आपका क्या है, सही है। ये आग्नेय चट्टान ना होकर के कौन सी है? तो अवसादी चट्टान है। कौन सा चट्टान है? तो अवसादी चट्टान है। ये कौन सा चट्टान है? तो अवसादी चट्टान है। नाइस कौन सी चट्टान है? तो अवसादी चट्टान है। ग्रेनाइट और बेसाल्ट जो है ये आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित में से कौन सा कर केंद्र सरकार नहीं लगाती है? तो ऑप्शन क्या है? उपहार कर, मनोरंजन कर, व्यक्तिगत कर और निगम कर। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो क्या है? तो मनोरंजन कर। कौन सा कर होगा? तो मनोरंजन कर। मनोरंजन कर ये जो है राज्य सरकार लगाती। कौन लगाती है? राज्य सरकार लगाती है। और ये उपहार कर हो गया, व्यक्तिगत कर है जिसको इनकम टैक्स कहते हैं, निगम कर हो गया, इन सबको कौन सा? तो केंद्र सरकार लगाती है, केंद्र सरकार लगाती है। बाकी जो मनोरंजन कर है इसको राज्य सरकार लगाती है। अब देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? तो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः में क्या दिया है? निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है? तो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल में ऑप्शन दिया है सहारा, थार, कालाहारी मरुस्थल, अरेबियन मरुस्थल। तो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है ये ऑप्शन अ, अ जो है ये सही ऑप्शन है, सहारा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा मरुस्थल है? तो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो सहारा मरुस्थल। ये अफ्रीका महाद्वीप के लगभग तेरह देशों में फैला हुआ है। इतना बड़ा है ये कि अफ्रीका महाद्वीप के लगभग तेरह देशों में फैला हुआ है। और थार, थार का मरुस्थल कहाँ पे? तो भारत में। कहाँ पे है? भारत में है, भारत में है। अरेबियन का है तो सऊदी अरेबिया में हम इसको एशिया में कह सकते हैं। कहाँ पे है अरेबियन सी? तो एशिया में, सऊदी अरब के आसपास का ये जो क्षेत्र है उसमें अरेबियन। और कालाहारी मरुस्थल ये कहाँ पे है? तो कालाहारी मरुस्थल ये अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है, अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है। ये कौन सा है? तो कालाहारी मरुस्थल। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। तो अगला क्वेश्चन क्या है इसमें देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? भारत में सबसे मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन है? तो ऑप्शन है चिल्का, वुलर, लोकटक, सांभर। तो सबसे बड़ी झील वो भी कौन सी? मीठे पानी की झील है। तो ये होगा कौन सा ऑप्शन सही है? तो वुलर होगा। कौन सा ऑप्शन सही है? तो वुलर झील। ये क्या है? मीठे पानी की सबसे बड़ी झील मानी जाती है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में क्या दिया गया है? तो क्वेश्चन नंबर आठ में है, भारत की सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन में है महाराष्ट्र, गुजरात, उड़ीसा और तमिलनाडु। तो सबसे लंबी तटरेखा मीन्स वैसे मान लेते हैं भारत है तो ये वाला एरिया जो है क्या है? गुजरात का ये जो क्षेत्र है इस तरह है। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक यहाँ तक होता है। तो सबसे लंबी किसकी है? तो गुजरात की। सबसे लंबी किसकी है? तो गुजरात की है। गुजरात की तटरेखा सबसे लंबी भारत में। पूरे विश्व में देखा जाए तो सबसे बड़ी तटरेखा वाला देश कौन सा है? तो कनाडा है। कौन है? तो कनाडा। भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य गुजरात है। पूरे विश्व में देखा जाए तो वो कौन है? तो कनाडा है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? तो कौन सा क्वेश्चन है?
तो एजार कप, एजार कप, एजार कप का संबंध किस खेल से संबंधित है? तो किस किस खेल से है? तो पोलो हो गया, क्रिकेट हो गया, वॉलीबॉल हो गया, फुटबॉल हो गया। तो एजार कप का संबंध जो है पोलो खेल से है। इसको आप याद कैसे करेंगे? तो ऐप, ऐप अगर याद रखेंगे तो ऐप, एजार कप का संबंध किससे है? तो पोलो से है। और क्रिकेट में तो आप जानते ही हैं कितने खिलाड़ी होते हैं, ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। वॉलीबॉल में कितने होते हैं? तो छः होते हैं। और इसमें कितने हैं? तो हाँ, इसमें भी ग्यारह होते हैं। तो ये रहा आज की हमारा वीडियो। आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you, thank you to watch the video.